Hare Krishna. Bhagavad Gita अध्याय दो श्लोक संख्या चौवन। अर्जुन उवाच स्थितप्रज्ञस्य का भाषा समाधिस्थस्य केशव स्थितधि किं प्रभाषेत किं आसीत व्रजेत किम। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, अध्यात्म में लीन चेतना वाले व्यक्ति स्थितप्रज्ञ के क्या लक्षण हैं? वह कैसे बोलता है तथा उसकी भाषा क्या है? वह किस तरह बैठता और चलता है? तो भगवान ने पिछले श्लोक में तिरपन नंबर श्लोक में ये बात कही थी स्थितप्रज्ञ, कि अर्जुन तुम स्थितप्रज्ञ बनो। तो अगर अर्जुन को ये कहा गया कि तुम स्थितप्रज्ञ बनो, तो पूछ रहा है कि प्रभु मैं बनूं, लेकिन चार प्रश्न पूछा। उसके लक्षण क्या होते हैं, उसकी बोली भाषा कैसे होती है, क्या होती है, वह बैठता कैसे है और चलता कैसे है। हर व्यक्ति का एक लक्षण होता है। जैसे आप देख रहे हैं कि कोई व्यक्ति आ रहा है और बहुत फटे पुराने कपड़े, गंदे से बाल, बड़ा धूल मिट्टी लगा हुआ और पुरानी you know sleeper chappal, you know एकदम पुराना चप्पल घिस गया है, छेद हो गया है, ऐसे है, खाया नहीं बहुत दिन से, और वह व्यक्ति आप समझ जाएंगे उसका लक्षण देख के कि वह कौन है। वहीं कोई बी एम डब्ल्यू कार से उतरता है, बड़ा सूट कोट पहना हुआ है, हैट पहना हुआ है, महंगा घड़ी जूता पहना, तो उसका लक्षण से पता पड़ जाएगा वह व्यक्ति पैसे वाला। ऐसे ही कोई पुलिस होता है, कोई आर्मी होता है, उसका ड्रेस से you know पता पड़ता है। तो सबका एक लक्षण होता है। बीमार व्यक्ति होता है, उसका लक्षण होता है। तो जो स्थित प्रज्ञ है, मतलब जो भक्ति करके वहां पहुंच गया है, उस लेवल पे पहुंच गया है, उसके बारे में तो उसके लक्षण को पूछ रहे अर्जुन, जिसका उत्तर भगवान पचपन नंबर श्लोक में देंगे, अगले श्लोक में। दूसरा प्रश्न पूछ रहा है उसकी भाषा या बोली क्या है। भाषा मतलब ये नहीं कि हिंदी बोलता है कि अंग्रेजी बोलता है कि चाइनीज बोलता है कि रशियन बोलता है, ये नहीं, मतलब वो अपने मन के साथ आदान प्रदान कैसे करता है, कैसे डील करता है। क्योंकि मन हमारा जो है बहुत क्या करता है, बड़बड़ करता है, उसके साथ हमारा आदान प्रदान कैसे है। तो ये हो गया दूसरा। इसका उत्तर भगवान छप्पन और संतावन नंबर श्लोक में देंगे। तीसरा प्रश्न है किम आसीत, वह बैठता कैसे है। पद्मासन में बैठता है, अर्ध पद्मासन में बैठता है, सुखासन में बैठता है, मयूरासन में बैठता है, कैसे बैठता है? हाँ, लोकल ट्रेन में बैठता है ना फ्लाइट में बैठता है, बैठता कैसे है? तो बैठने का यहाँ पे मतलब सिर्फ बैठना नहीं है। अर्जुन पूछना चाहता है वह व्यक्ति जो भक्त बन गया है, जो स्थित प्रज्ञ है, वो अपनी इंद्रियों को और मन को कैसे वश में करता है। अभी हमारी परिस्थिति क्या है? हम सब इंद्रियों के और मन के वश में हैं, लेकिन हमको मन को वश में करना है। इंद्रियां मन के वश में रहती है। एक बार हमने अपने मन को वश में कर लिया तो इंद्रियां अपने आप वश में हो जाएंगी। तो इसका उत्तर जो है वो अंठावन नंबर श्लोक से, पचपन में पहला, छप्पन और संतावन में दूसरा, अंठावन से लेकर श्लोक संख्या तिरसठ तक, ये श्लोकों में भगवान बताते हैं कि जो स्थित प्रज्ञ व्यक्ति होता है वो कैसे अपनी इंद्रियों को और मन को वश में करता है। चौथा प्रश्न, किम आसीत व्रजेत किम, चलता कैसे? पहले बैठता कैसे, अब चलता कैसे? इंद्रियों को वश में, मन को वश में करना मतलब बैठना, चलना मतलब ये इंद्रियों को कैसे सेवा में लगाता है। आप मन को सिर्फ कंट्रोल करके बैठ जाओगे तो काम नहीं चलेगा। कंट्रोल करने के बाद उसको लगाना भी है ना, सेवा में लगाना है उसको। तो वो फिर भगवान चौसठ नंबर श्लोक से बहत्तर नंबर इस अध्याय के अंतिम श्लोक तक उसको भगवान बताते हैं। ये चार श्लोक अर्जुन ने पूछे यहाँ पे, और भगवान अगले आने वाले श्लोकों में इसका उत्तर बताएंगे। ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि हमको पता पड़ेगा कि एक साधु कौन होता है, एक भगवान का भक्त कौन होता है। ये सब गुण दिखने चाहिए उसमें। तो हम एक एक श्लोक जैसे आगे बढ़ेंगे तो इनको समझेंगे और इन गुणों को हमें अपने अंदर लाने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि हम भी भक्ति मार्ग पे हैं। हम बढ़ रहे हैं कि नहीं बढ़ रहे हैं, हमको भी अपने आप को चेक करना है और आगे बढ़ने के लिए हमको पता पड़ेगा कि ये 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 हमारे लक्षण होने चाहिए। ऐसे हम मन को, इंद्रियों को वश में करें, सेवा में लगाएं, ये हमको पता पड़ेगा। इसीलिए ये सेक्शन जो है हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। Hare Krishna.